तो देवियों और सज्जनों, फाइनली Manchester United ने एक फुटबॉल का मैच जीत लिया है, पूरे तीन पॉइंट भी इकट्ठे कर लिए हैं और तेरहवें पायदान से जंप करके वो अब यहाँ पर टॉप टेन में एंटर कर चुके हैं। अभी करंटली एट पोजीशन पर हैं। जीडी उनका माइनस थ्री अभी भी है भाई। लेकिन सबसे पहले तो अगर इस टीम में bruno fernandes नहीं होगा तो हमारी टीम का क्या होगा हमें नहीं पता। आप गाली दो, आप उसको चाहे कितना कोसो, टैंट्रम थ्रो करता है, रोता है, गाता है, ये करता है, वो करता है, लेकिन ये बात तुमको भी पता है, ये बात मुझको भी पता है, और ये बात जो यूनाइटेड को नहीं पसंद करते हैं उनको भी पता है कि bruno fernandes जब तक है क्लब के अंदर तब तक एक होप रहती है भाई कुछ ना कुछ क्रिएट हो जाएगा, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ बना के पेश कर देगा भाई ये बंदा। आप बायर्न वाले मैच की बात करो, आखिरी में जो फ्री किक उन्होंने ली उससे casemiro का जो गोल आया, उसके बाद आप कल के मैच की बात करो, एक पीच ऑफ अ वॉली, मतलब आपने रूनी और वैन पर्सी वाला जो गोल देखा था वैसा कल भाई एक jonny evans ने ऊपर ओवर द टॉप बॉल डाली और ब्रूनो ने फर्स्ट टाइम जो वॉली हिट किया ना भाई, आय हाय हाय, देख के मज़ा आ गया। एंड फिर देखो बात आती है, आप कैप्टन हो, आपको यहाँ पर एक एग्जाम्पल सेट करना है। पोस्ट मैच में भाई jonny evans को उस असिस्ट के लिए और आज की जो उनकी परफॉर्मेंस थी, परफॉर्म, परफॉर्मेंस थी उसके लिए यहाँ पर अपना मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दे दिया bruno fernandes jonny evans को। And that's what make this guy a very special player, क्योंकि आप सिर्फ एक अच्छे फुटबॉलर नहीं हो, आप एक अच्छे टीममेट हो और एक आप अच्छे लीडर भी हो। अब बहुत सारे लोगों को ब्रूनो में इस लीडरशिप क्वालिटी का एक नज़ारा देखने को नहीं मिलता है, बट भाई for me he is the best signing that we have had since the Sir Alex Ferguson days. और यहाँ पर अब देखो मैच से पहले I was really worried, तुम भी थे, मैं भी था, सब थे, जितने भी लोग हम डिस्कस कर रहे थे ना वॉच अलोंग पे कि यार बिना लिसांड्रो मार्टिनेज के कैसे हो पाएगा। यहाँ पर आपका वरान भी इंजरी से जस्ट वापस आया, उसको स्टार्ट दे नहीं सकते, आपके पास लूक शॉ नहीं है, वैन बिसाका नहीं है, और कीपर आपका अभी पिछले मैच में काफ़ी एवरेज परफॉर्मेंस देकर आया है। तो एक Burnley की एक ऐसी टीम जो कि भले ही गोल स्कोर ना कर रही हो लेकिन विद पोजेशन खेलती है, चांसेस बहुत ज़्यादा क्रिएट करती है। चैंपियनशिप में they were playing free flowing football. तो हमें लग रहा था यार कि हम कैसे सर्वाइव करेंगे। मतलब 2023 में आपको jonny evans को खिलाना पड़ रहा है क्योंकि आपका मैगवायर इंजर्ड बैठा हुआ है, वरान है नहीं, लीचा वॉज ऑल्सो not there, और लिंडलॉफ, दोनों ही दो स्लोएस्ट सेंटर बैक्स अगर आप बात करो आपके पूरे स्क्वाड के अंदर, वो आपकी डिफेंस लाइन की जो कमान थी वो संभाले हुए थे। लेकिन my God, जिस तरह की परफॉर्मेंस कल हमने देखी है ना डिफेंसिवली, I think वो एक्सपेक्टेशन हमारी थी नहीं कि हम इतना ज़्यादा कंटेन कर जाएंगे प्रेशर, अच्छे से एब्जॉर्ब किया। स्पेशली जो बायर्न वाली परफॉर्मेंस थी उसके बाद लग नहीं रहा था कि यूनाइटेड इस डिफेंस के साथ यहाँ पर Burnley को रोक पाएगी। एंड देखो टर्फ मोर कभी भी ईजी नहीं रहा है हमारे लिए। रिसेंट टाइम्स हम जीते लगातार, हम हारे नहीं है वहाँ पर, बहुत बहुत टाइम हो गया वहाँ पे। बट स्टिल अगर आप बात करोगे ना कि जो फुटबॉल शॉन डाइश के टाइम पे खेलती थी Burnley, वो एकदम फिजिकल फुटबॉल, उसका ठीक ऑपोजिट कल आपको देखने को मिला। But I am so happy for Andre Onana, I am I am very very happy for him. कल आप बात करो उसने सेव्स किए, उसने एक इनिशियल फर्स्ट हाफ में एक अच्छा वो आया था, चांस आया था जहाँ पर उसको फुल लेंथ डाइव मार कर रोकना था और उसने वो, वो सेव किया था। फिर एक बारी उसको क्लोज रेंज पर बीट करने की कोशिश की थी नियर पोस्ट पर, वहाँ पर उसका अच्छा सेव था। दो बारी लॉन्ग, दो तीन बारी लॉन्ग शॉट्स पे भी टेस्ट किया गया गोलकीपर को। पॉइंट ये था कि यार ओनाना ने जिस तरीके से आकर वो उस दिन इंटरव्यू दिया था, उसको यहाँ पर अपने आप को प्रूव करना बहुत ज़रूरी था। और मेरे लिए स्कोर लाइन से ज़्यादा पता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कल के मैच की क्या रही है कि हमने क्लीन शीट रखी। अब आप खुद सोचो पिछले तीन मैचेस में आप दस गोल कंसीड करके आ रहे हो, आपकी टीम का मोराल बिल्कुल डाउन है, डिफेंसिव यूनिट के तौर पे आपको कोई रेट नहीं कर रहा, आपका खुद का फैन बेस आपके डिफेंस पर और आपके गोलकीपर पर सवाल निशान खड़े कर रहा है, और उसके बीच में आप एक हार्ड फॉट विक्ट्री निकाल रहे हो जहां पर आपने क्लीन शीट रख ली। आखिरी के पाँच मिनट में हमें बहुत टेस्ट किया Burnley ने, लॉन्ग बॉल्स डालकर, क्रॉसेस डालकर, बट we made sure कि हम गेम को सी थ्रू कर रहे हैं। और उसके बाद भाई यहाँ पर अब बात आएगी टीम सिलेक्शन जिस तरीके का हुआ था, I was disappointed honestly. हमने विक्ट्री निकाली है, I am very happy with that, but I am disappointed क्यों हम फकुंदो पलेस्त्री को चांस नहीं दे सकते, क्योंकि देखो आपने ब्रूनो को फर्स्ट हाफ खिलाया राइट हैंड साइड पे, सेकंड हाफ के सिक्सटी मिनट के बाद आपने उसको यूज़ किया लेफ्ट हैंड साइड पे। आप ब्रूनो का गेम जो नेचुरल है उसको किल कर रहे हो, और ऐसा नहीं कि आपके पास बेंच पर ऑप्शन नहीं है। Rashford I think once again ये ये इस बात से तो I think मेरे मेरे से बहुत ज़्यादा लोग एग्री भी करेंगे, कल सारे प्लेयर्स के मुकाबले सबसे एवरेज प्लेयर जो पिच के ऊपर था that was Marcus Rashford. वो जील नहीं दिखती यार मुझे मार्कस rashford के। There were two three chances और इंस्टेंसेस आप बोल सकते हो जहां पर एरियल डुअल में चैलेंज तक नहीं किया मार्कस rashford ने। एंड आखिरी में आपको दिख रहा है एक जो शॉट आया था शुरू में नियर पोस्ट पे ही जो ट्राई करने की कोशिश की थी, उस पर मार्कस rashford ने ट्रैक बैक करना बंद कर दिया था। एंड I don't know कि कोचेज उसको समझा रहे हैं ये चीज़ नहीं समझा रहे हैं कि तुम्हारे इन सब हरकतों की वजह से कैसे टीम को सफ़र करना पड़ रहा है, but the guy is very low on confidence, या फिर आप बात करो वो उसके अंदर वो जील नहीं दिख रही मैच जीतने की, अच्छा परफॉर्म करने की जो लास्ट ईयर तक दिख रही थी। He needs to work on himself. I was expecting कि साठ सत्तर मिनट के बाद हमें गर्नाचो देखने को मिलेगा, बट क्योंकि हमें यहाँ पर अभी क्रिस्टल पैलेस से खेलना है ई एफ एल कप में, कैराबाओ कप में, तो हमने वहाँ पर यूज़ ही नहीं किया। अब सबसे पता है सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात क्या हो सकती है, आपका वरान अभी इंजरी से वापस आए, लिसांद्रो मार्टिनेज को अनकंफर्टेबल सा फीलिंग हो रही थी, इसलिए वो आज मैच डे स्क्वाड में इन्वॉल्व नहीं किए गए। सर्ज रेगियोन को हमने इतना ओवर यूज़ कर दिया आज के मैच में कि उसको हैमस्ट्रिंग उसकी पुल हो गई, और tenhag ने मैच का बताया भी था that he was ill, but उसको खेलना था मैच, इसलिए हमने उसको यूज़ किया। अब खुदा ना खास्ता अगर यहाँ पर सर्ज रेगियोन की जो अभी एक प्रिकॉशनरी, मतलब प्रिकॉशनरी सब्स्टिट्यूशन बोल लो आप, या फिर उसको बोल लो कि थोड़ा फटी किक इन हो गया था, अगर वो एग्रीवेट कर गया और अगर वो इंजर्ड हो गया तो हमारे पास बेंच पर कोई प्लेयर भी नहीं है, क्योंकि हमने अल्वारो फर्नांडिस को लोन पर भेज दिया, विलियम्स को भी हमने लोन पर भेज दिया, आपके पास लूक शॉ है नहीं, मलासिया तो मैं और आप भी भूल चुके हैं कि भाई मलासिया क्लब में एग्जिस्ट करता भी है या नहीं करता है। तो यहाँ पर भाई हमारे लिए बहुत टफ टाइम पीरियड आने वाला है, क्योंकि इंजरीज का सिलसिला रुक नहीं रहा है, आपकी इंजरीज हर मैच में बढ़ती चली जा रही हैं। और बात वही आ जाती है जब डेलो के कॉम्पिटिशन के तौर पे वैन बिसाका है नहीं ना, तो डेलो चाहे कैसी भी परफॉर्मेंस देगा हम उसको टॉलरेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब डेलो की परफॉर्मेंस एवरेज थी, ना ज़्यादा बुरी थी ना ज़्यादा अच्छी थी, but there were two three instances जहाँ पर डेलो का जो आप कह सकते हो ना जो विजन है वो उसको let down किया, एंड पासिंग में भी उन्होंने बहुत बारी ओवर ट्राई किया जहाँ पर उन्होंने पोजीशन लूज कर दिया, फिर काउंटर पे हमें डिफेंड करना पड़ा वापस से। डेलो को अपनी ये जो इंस्टिंक्टिव प्ले है ना ये बेटर करना पड़ेगा, उसको पहले प्लेयर्स देखने पड़ेंगे तब वो बॉल रिलीज करे, क्योंकि इस अगर देखो ये Burnley थी, यहीं इसके अगर आप रिप्लेस करके liverpool रख दो या फिर आप मैन सिटी रख दो या इवन arsenal आप स्पर्स रख दो, तो हम कल बहुत सफ़र करते, क्योंकि जितना परसेंटेज हमने पोजीशन दिया ना सामने वाली टीम को, उतने परसेंटेज में एक अगर टॉप क्लब कोई होता तो वो हमें बिल्कुल ही निचोड़ के फेंक देता। बट क्योंकि Burnley थी, Burnley का सिर्फ एक पॉइंट है टेबल में, फुटबॉल क्वालिटी उनकी अच्छी है, इंप्रूव हुई है, बट बात वही है जो उनके पास क्वालिटी प्लेयर्स नहीं है आगे प्रेशर एग्जर्ट करने वाले, तो इसलिए हम बच गए वहाँ पे। tenhag का टाइमिंग ऑफ सब्सटीट्यूशन ऑनेस्टली मुझे समझ में नहीं आ रहा। मैकटोमिने का टीम सिलेक्शन मुझे समझ में नहीं आया। He should have selected Facundo Pellistri, यानी यहाँ पर आपको ब्रूनो को नंबर टेन खिलाना चाहिए था, बट आप क्योंकि मिडफील्ड में ज़्यादा नंबर्स थ्रो करना चाहते थे, काफ़ी काफ़ी कॉम्पैक्ट खेले हम आज की गेम में, हमने उतना विड्थ का यूज़ नहीं किया। हॉयलैंड देखो tenhag ने बोला है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, आपने पोस्ट मैच में, कि Hojlund was very good. I would disagree. Hojlund की कल डिसीजन मेकिंग जो थी ना पासिंग के टाइम पर, वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। आपने देखा है कि rashford रन बना रहा है, he was taking that extra second, और ये सिर्फ हॉयलैंड के साथ नहीं हो रहा है, ये यूनाइटेड के हर एक प्लेयर के साथ हो रहा है। Every player is taking that one extra second ball के ऊपर, और उसमें क्या होता है कि आपको ऑपोजिशन प्रेस करके क्लोज डाउन कर लेती है और आप पोजीशन लूज कर देते हो। हॉयलैंड का फाइनल थर्ड में अगर आप प्रेजेंस देखोगे वो फील हुआ डेफिनेटली, होल्ड अप प्ले भी it was decent, but वो एक बात थी जो एक्स फैक्टर हॉयलैंड सबने शुरू के दो मैचेस में देखा था, where he was holding back the defenders and attracting players on him, वो कल के गेम में मिसिंग था। और वो अर्ली पासेस जो हमने लिंकअप देखा था हॉयलैंड के बीच में और आपके बाकी प्लेयर्स के बीच में, कल वो हमें देखने को नहीं मिला। एंड विद टाइम ये चीज़ें एक आधा मैच में और देखने को मिलेंगी, बट हाँ ये ज़रूर है कल की विक्ट्री एक बहुत ही मोरल बूस्टिंग विक्ट्री है, क्योंकि यहाँ पर हमारे मेजॉरिटी प्लेयर्स जो थे वो नहीं थे अवेलेबल, बट लास्ट इतने सारे मैचेस से एक प्लेयर को बहुत ज़्यादा स्क्रूटनी मिलती आई है। बट कल के मैच में जिस तरीके से भाई casemiro ने अपना गेम जो है वो बिल्ड किया, और अब फर्स्ट हाफ के थोड़े से शेकी स्टार्ट के बाद सेकेंड हाफ में जिस तरीके से भाई अपने आप को प्रूव किया ना, that's what Casemiro was doing last season, और यही मिसिंग है अभी casemiro के गेम से। और आप देखो उसका सबसे बड़ा रीज़न ये कि hannibal मजाबरी ने बहुत ज़्यादा डिफेंसिव कवर प्रोवाइड किया मिडफील्ड में आने के बाद। फर्स्ट हाफ में Hannibal was looking okayish, but second half में Hannibal actually up his game and he realise कि यार देखो रोज़ रोज़ मुझे नहीं मिलने वाली opportunity, if I am getting a start I have to make sure कि मैं मैनेजर के ऊपर एक प्रेशर बनाऊं कि देखो आप अगर मुझे चांस दोगे तो actually I can do this very well, जो कि आपका एरिक्सन और आपके मैकटॉमिने प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। And given the condition that we were in right now, अभी पिछले तीन चार गेम से I think Hannibal played his heart out in the second half. Defensively we were very very good, हमने इतना उनको इतना पोजीशन के बाद भी कुछ चांस क्रिएट करने का मौका दिया नहीं। बट casemiro, अगर हम इस तरीके से सिस्टम बिल्ड करेंगे we can bring the A game from Casemiro. और देखो casemiro ने पिछले गेम में दो गोल स्कोर किए थे बायर्न के अगेंस्ट, तो वहाँ से कॉन्फिडेंस भी था। और ऑब्वियसली वह जब आप थोड़ा सा मोमेंटम गेन कर लेते हो तो वो आपकी परफॉर्मेंस पे रिफ्लेक्ट भी होता है। United then again playing on the counter, I think ये हमें स्टॉप करना पड़ेगा यार। हमें एक अपनी कम से कम एक फुटबॉल आइडेंटिटी बनानी पड़ेगी जो अभी हमारी नहीं है। Ten Hag needs to make sure कि भाई जब प्लेयर्स वापस आएंगे हमारे फर्स्ट टीम के तो उनका एक सिस्टम तैयार हो जिससे कि हमें पता चले कि भाई ये ब्रांड ऑफ फुटबॉल हम खेल सकते हैं। अभी तो it's just that कि आपको लॉन्ग बॉल मिलेंगी या आपको काउंटर मिलेगा और आपको उसी पे खेलना है। एंड I get that, क्योंकि आप अभी इतने अंडर प्रेशर हो तो आपके लिए रिजल्ट मैटर करते हैं और रिजल्ट हमने आज के मैच में निकाला है। Now we will be playing three consecutive game on our home turf. I think तीन या चार खेलने में लगातार अपने होम पे, तो भाई उसका इस्तेमाल करो and make sure that you are getting all three points in all these fixtures, specially आपके प्रीमियर लीग के गेम्स है, क्योंकि अभी जो मैच है आपका अगला पैलेस के अगेंस्ट वो आपका नॉकआउट फिक्सचर है ई एफ एल कप में। आ, जैसे मैंने बोला था ना, United की मिनिमम एक्सपेक्टेशंस फैन बेस की वही होगी कि आपने जो लास्ट ईयर किया था वो कम से कम रेप्लिकेट करो। और अब आप क्योंकि कैराबाओ कप के लास्ट ईयर आपने एक ट्रॉफी जीती तो आप डिफेंडिंग आप विनर हो, तो यहाँ पर आपको पैलेस को तो डिसमेंटल करना पड़ेगा। And Palace is actually not playing a very good brand of football, they are playing okayish football. United को इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना पड़ेगा एंड अब ये तीन पॉइंट्स जो मिले हैं इससे थोड़ा कॉन्फिडेंस ज़रूर आएगा टीम में। And I am I am highly impressed with Hannibal Mejbri definitely, and I am impressed with Jonny Evans in this age what he has done. Lindelof was very good, not just no not to forget about him as well. उसने डिफेंसिवली अपने आप को बहुत मेंटेन करके रखा, बट कंसर्निंग एरियाज अभी भी बहुत ज़्यादा हैं, जैसे हमारा बिल्डअप हो गया, जैसे कि हमारा प्रेस सिस्टम हो गया, जैसे कि हम जब बिल्डअप करते हैं तो फिर हम राइट पासेस नहीं देखते, एंड वो एक जो हम हमारे अंदर एक जल्दबाजी की एक वो चीज़ है ना कि हम बॉल मिली एक एक्स्ट्रा सेकंड ले रहे हैं बट उसके चक्कर में फिर हम गलत पासेस भी रिलीज़ करते हैं, अंडर प्रेशर हम आ जाते हैं, प्रेशर एग्जर्ट करते हैं अपने ऊपर बेमतलब का, बॉल एक्स्ट्रा सेकंड होल्ड करके। बट हाँ, अगर आप वैसे बात करोगे भाई, a huge win, a clean sheet is a very very big boost for these players, specially for Andre Onana, क्योंकि यहाँ पर आप देखो लगातार हर गेम में बुली हो रहे हैं वो, वो पहले गेम के बाद किसी भी गेम में क्लीन शीट नहीं रख पाए। स्पर्स वाले गेम में हमने दो गोल कंसीड किए, then Arsenal के अगेंस्ट हमने तीन खाए, फिर उससे पहले हमने नॉटिंघम के अगेंस्ट दो गोल कंसीड कर लिए थे। उसके बाद आप देखो यहाँ पर बायर्न के गेम में हमने चार गोल कंसीड किए, देन आपने देखा कि ब्राइटन के अगेंस्ट भी हमने तीन गोल कंसीड किए। तो यहाँ पर लगातार सिलसिला चला रहा था पहले वुल्वरहैम्पटन वॉन्डर्स वाले गेम के बाद, जहाँ पर हम गोल्स फ्री फंड में कंसीड कर रहे थे। यहाँ पर अगर मैं रेटिंग्स की बात करूँ तो देखो I would give Andre Onana a solid seven and half, क्योंकि ओनाना से जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो तो वो कर रहे हैं, बट क्योंकि यहाँ पर अभी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कमी है, चलो ठीक है सेवन पॉइंट फाइव में I would give him an eight, क्योंकि उन्होंने क्लीन शीट रखी है एंड दो क्रूशियल सेव्स किए थे। एंड Burnley थोड़ी अनलकी भी थी, वैसे देखा जाए कि पोस्ट पर लग के बॉल बाहर आ गई, बट then again भाई ये लक तो फेवर करेगा कभी ना कभी आपको। एंड यूनाइटेड का लक आप देखो कितना ख़राब है कि हमने तीन मैचेस में गोल स्कोर किया और वो रूल आउट हो गए, क्योंकि लास्ट वाला गेम का तो मुझे देखो ऑनेस्टली ऑफ साइड वाला तो समझ में नहीं आया, बट हाँ वो आप कह सकते हो कि एक ब्लॉक क्रिएट करने की कोशिश थी वहाँ पर हॉयलैंड के एंड से, इसलिए वो गोल रूल आउट कर दिया गया। बट then अगर मैं डिफेंस की बात करूँ, I would give Diogo Dalot a six, then Lindelof and Evans I think deserve eight, क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी थी डिफेंसिवली। एंड फर्स्ट हाफ में तो थोड़े शेकी लग रहे थे, लेकिन सेकंड हाफ में they actually played very well. बाकी Reguilon I would give a solid seven and half, क्योंकि रेगियन से जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं भाई, रेगियन उससे ज़्यादा हमें करके दे रहा है। एंड डेफिनेटली कल के मैच में उसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी थी, उसने बिल्डअप भी अच्छा किया, defensively he was very very solid. बाकी बात है कि casemiro की, again a solid eight, then McTominay six और five point five, then Hannibal Mejbri a proper eight, then Bruno Fernandes भाई आ, मैंने पहले भी बोला, मैं अभी बोलूँगा, without Bruno Fernandes we don't have a team, we can't play like a team. Bruno को सॉलिड नाइन और a nine point five, then Rashford I would give him four, इससे ज़्यादा नहीं दे सकता मैं भाई। Rashford was absolutely absolutely pathetic. बाकी बात आएगी हॉयलैंड की, सिक्स और सिक्स, सिक्स एंड हाफ, बस that's it, that's it from my end. आप लोग अपनी रेटिंग्स और आपकी क्या मैच के देखने के बाद रिएक्शन थे वो ज़रूर मुझे बताइए, और आपको क्या लगता है कि कल की विक्ट्री के बाद कितना कुछ मोमेंटम चेंज होगा हमारे फेवर में, एंड इसके बाद आप आने वाले ईएफएल का फिक्सचर में गर्नाचो वगैरह को देखना चाहते हो, स्टार्ट करते हो, या फिर आपको लग रहा है कि rashford ही स्टार्ट करेगा और हमारी स्ट्रॉन्गेस्ट लाइनअप स्टार्ट करेगी। बाकी अगर आप चैनल पे नए हैं तो गाइज सिक्सटी एट के पहला हमारा टारगेट है और इस मंथ के एंड तक हमें टारगेट पूरा करना है सेवेंटी के का, वो आप करवा सकते हो। तो अगर आप चैनल पे नए हो और अगर आप लगातार कंटेंट कंज्यूम करते हो बट आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो please make sure that you subscribing to onemufc, hitting that bell icon and supporting the channel. With that I will take a leave, मिलते हैं अगली वीडियो में। तो good bye, take care, up the fucking Reds, glory glory Man United.